Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे हम दो मिनट के अंदर जानेंगे कि कल की आपकी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। बट आपको बताना चाहूँगा आज लोगों ने कितना बड़ा लॉस किया होगा इसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। ये एक जो आपको बड़ी कैंडल दिख रही है ना, ये एक बज के पच्चीस मिनट की पाँच रुपये का प्रीमियम इसमें आप सोचो कितना गया होगा, दो सौ बीस गया है, फोर्टी एक्स रिटर्न अगर किसी ने इस पॉइंट ऑफ टाइम में पुट साइड में ट्रेड लिया होता तो पाँच रुपए का प्रीमियम कितना, दो सौ बीस, और कितना फॉल आया था बाईस हज़ार तीन सौ से लेके बाईस हज़ार ऑलमोस्ट सौ, दो सौ पॉइंट का फॉल आया था nifty में इन फाइव मिनट। आज हमने क्या ट्रेड्स दिए, हमारे मेंबर्स का क्या प्रॉफिट बना वो जान लेते हैं, then उसके बाद बात करेंगे कल क्या करना है। तो आप जाएंगे हमारे टेलीग्राम पर, यहाँ पर आपको सब कुछ क्लियर कट देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलेगा आपको, सबसे पहले देखने को मिलेगा, मैंने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस मॉर्निंग में प्रोवाइड किए थे, एवरीडे करता हूँ। आपको स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी मैंने बोली थी forty seven thousand eight hundred के ऊपर स्कैल्प देखो banknifty में, और forty seven thousand six fifty के नीचे, then forty seven thousand six hundred के नीचे, जिधर से सुबह ही सुबह सौ पॉइंट का फॉल आपको देखने को मिला, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक सौ दस पॉइंट का, तो ये बढ़िया रहा। banknifty में पहला ट्रेड नौ बज के छत्तीस मिनट पे चार सौ पैंतीस का प्रीमियम गया पाँच सौ, दूसरा ट्रेड तीन सौ पचास का प्रीमियम गया चार सौ, तीसरा ट्रेड एक सौ पाँच का nifty का प्रीमियम गया एक सौ तीस कॉल्स पुट साइड में। ये तीन ट्रेड। उसके बाद एक बजे के बाद भी हमने ट्रेड किए जिसमें हमारा nifty का प्रीमियम, ये देखो एक सेकंड दो, यहां पर देख सकते हो आप, ऑलमोस्ट मैंने तीन बजे एक पुट साइड में ट्रेड दिया था, सिक्सटी सिक्स का प्रीमियम था, मेरा एक्सपेक्टेशन था नाइन्टी तक जाएगा, उसने हाई मारा नाइन्टी सिक्स। आप खुद देख सकते हो और जाके चेकआउट भी कर लेना, इक्कीस हज़ार सौ का पुट नौ बज के पचास मिनट के बाद किधर गया। उसके अलावा एक ये banknifty में ट्रेड था, थ्री सिक्सटी थ्री का premium four fifty plus, almost hundred point का इसमें मिला है। ये लोड नहीं हो रहा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, सब कुछ है। उसके अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे प्रॉफिट लॉस देख लो, सब लोड नहीं है लेकिन जो लोड हो रहे हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इंटरनेट का थोड़ा सा इशू है, बड़े बड़े प्रॉफिट भी हैं, बारह हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार पाँच सौ, ये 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 नए लोग हैं तो इनको थोड़ा सा भी डिफिकल्टी आ रही है, बट टाइम के साथ ये भी समझ जाएंगे। आप जाओ जल्दी से अपना टेलीग्राम ज्वाइन करो। अब इंपॉर्टेंट क्या है कल के लिए वो देखो, पहली चीज़ तो कल है हमारा फ्राइडे, मार्केट मोस्टली साइडवेज होगा, मोस्टली आपको ट्रैप करेगा, बट हम ट्रेड कब प्लान करेंगे, अगर हमारा मार्केट थोड़ा बहुत गैप अप ओपन होता है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास साठ का। अगर इसके नीचे गए तो पहला टारगेट आपका इक्कीस हज़ार नौ सौ, दूसरा टारगेट आपका इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास का होना चाहिए। ये मॉर्निंग टाइम की बात है। अपसाइड की हम प्लानिंग कब करेंगे, अपसाइड की हम प्लानिंग करेंगे बाईस हज़ार दो सौ के ऊपर सेफ साइड है, और अगर बाईस हज़ार दो सौ से लेके बाईस हज़ार पचास के बीच में अपॉर्चुनिटी मिलती है तो वो आपको देखने को मिलेगी हमारे चैनल पर कि हमने क्या अपॉर्चुनिटी दी और क्या अपॉर्चुनिटी बनी। बट कल का मार्केट थोड़ा मुझे लगता है साइडवेज जैसा रहेगा, तो कम ट्रेड करना एंड मार्केट अगर ट्रैप करता है तो उस ट्रैप से आपको बचना ज़रूरी है। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछो। जो मैं ट्रेड्स देता हूँ वो आपको दिखाता हूँ, जो प्रॉफिट होता है लॉस होता है वो आपको दिखाता हूँ। इससे बेहतर क्लियर ट्रांसपेरेंसी नहीं रह सकती है। हर दिन करता हूँ, आप ज्वाइन करिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। Thank you so much.